कैसे हो आप सब तो आज यानि कि चार नवंबर के जितने भी करेंट अफेर के क्विश्चन बन सकते हैं वो आपके सामने हैं तो आज का जो पहला क्विश्चन है वो कुछ इस तरीके से है कि भारत निरवाचन आयोग ने ओमिद्वारो और चुनाव प्रबंधन हेतु कौन सा आप तयार किया है तो इन फोर आपको याद रखना है यहां पे अगर हम बात करें तो निरवाचन आयोग ने उमिद्वारो और चुनाव प्रबंधन के लिए इन कोर आप तयार किया है इससे निरवाचन अधिकारियों को नामांकर इसकी जाच, सपत पत्र, मतदाता संक्या मतगरना, चुनाव परडाम और डेटा संबंध प्रक्रिया में सुविधा होगी तो चाहे कोई भी हो चाहे वो नामांकर हो चाहे वो जाच हो या फिर सपत पत्र या फिर मददाता संक्या तो इन सारी चीजों के डेटा प्रबंधन प्रक्रिया में सुविधा होगी इस इन द्वारों के वित्तियस रोत अरी संपत्तियों और देया दाताओं की जानकारी मिलेगी तो यह कुछ इस तरीके का है इनकॉर एप यहाँ पर कि इस तरीके से है इनकॉर इंग्लिज में कुछ इस तरीके से है तो यह एप लांच किया गया है भारत निरवाचन आयूग election commission of India के द्वारा तो आप इसको याद रखेंगे इनकूर एप राइट वहीं पर हम बात करें इस टाइम पर भारत निरवाचन आयूग के बारे में तो मुख्य चुनाव आयूग तो कौन है तो राजीव कुमार है इस टाइम पर यह 25 मुख्य चुनाव आ जो पहले आ जाए और वहीं पर इस ठापना की बात करें तो 25 जन्वरी 1950 को इस ठापना होती है भारती निरवाचन आयूग की अगले question के बारे में बात करें तो हाली में World Food India प्रदर्शनी का उधगाटन किस ने किया ये किया है नरेंद्र मोदी ने तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने World Food India प्रदर्शनी का उधगाटन किया है और वाडीजिय को एक जूट करता है चरचाओं, साजेदारी और क्रिशी कारडी चेकर में निवेश के लिए मंचवरदान करता है और यहां कारिक्रम नई दिली के प्रगती मैदान इसे भारत मंडपम में शुरू हुआ जहां प्रधान मंतिरी नरेंद्र मोदी इसे सम्वोधित गिया अगले क्षिक्षण की तरफ बढ़ जाएं तो हाली में किस देश केद्वारा मिन्यूट मैन थर्ड मिसाइल का सफल परिक्षड किया गया है तो मिन्यूट मैन थर्ड मिसाइल का सफल परिक्षड किस देश के द्वारा किया गया है रूस, अमेरिका, चीन या फिर आयरलेंग तो जो करेक्ट आंसर है आपका अमेरिका ठीक है अमेरिका के द्वारा मिन्यूट मैं थर्ड मिसाइल का सफल परिक्षड किया गया है तो संयुक तराज अमेरिका की सेना ने हाली में अपनी परमाडु छमता का प्रदस्वन करते हुए मिन्यूट मैं थर्ड मिसाइल प्रचेकपड किया Minute Man 3rd देश की रड़नेतिक बचाव ताकतों का एक महतपुड घटक है जिसे वायू सेना Global Strike Command द्वरा प्रबंधित किया जाता है अगर हम इसके कुछ विशेश विवरण के बारें बात करें यह जो Minute Man 3rd मिसाइल है तो इसका भार 89,432 पाउंड है या फिर 36,030 kg है वहीं पे अगर इसके हम वियास की बात करें तो यह 5 feet या फिर 1.67 मिटर का है रेंज इसकी बात करें तो 6,000 से अधिक मिल या फिर 5,218 समुद्री मिल तो यह इसकी रेंज है समुद्रों की बात करें तो 5,218 और वहीं पे ऐसे सिंपली बात करें अर्थ पे तो 6,000 से अधिक मिल इसकी क्या है यह मिल में है वहीं पे speed की बात करें तो बर्न आउट पर लगभग 15,000 मिल प्रती घंटे मैक 23 या फिर 24,000 किलोमीटर प्रती घंटे इसकी क्या है speed है तो यह आपका है minute 3rd missile जिसका सफल परिक्षर संयुक्त राज अमेरिका की सेना ने किया अगर हम बात करें रच्छा सम्मदित कुछ करेंट अफेर्स के बारे में तो नागा बटालियन को प्रेसिडेंट कलर अवार्ड्स मिला वहीं पे भारती नो सेना में 370 degree मुलियांकत प्रडाली शुरू की गई भारत और बांगलादेश की सेनाओं ने संयूप्त अभ्यास संप्रिती यह संप्रिती यह मेरहाले में शुरू किया भारत और बांगलादेश ने तेरा हुआ हिंद, प्रसांठ, सेना, प्रमुख, सम्मेलन ये नई दिल्ली में आयोजित किया गया अगले question की तरफ बढ़ जाएं तो एडल गिव हुरून इंडिया परुपकार सुची 2023 में कौन सिर्स पर रहा तो एडल गिव हुरून इंडिया परुपकार एक सुची जारी होती है हर साल ये जारी होती है एक्चुली अगर सिंपली भाता में समझे तो जो सरवधिक दान करता है गरीबों में या फिर किसी संस्थाओं पर ये उनकी सुची होती है तो हर साल ये निकाले जाती है तो ये 2023 का जो एडल गिव हुरून इंडिया परुपकार सुची है इसमें कौन सिर्ष पर रहा तो इसमें सिर्ष पर रहे हैं सिर्ष नादर और परिवार को यहां पर सिर्ष स्थान प्राफ्थ हुआ तो ये देखे HCL Tick, जो HCL Tick के, यहाँ पे जो संस्थापक हैं, सिव नादर और उनके परिवार ने एडल गिव हुरून इंडिया परुक्तार सुची 2023 में सिर्श स्थान बरकरार रखा है, वित्ति वर्स 2022-2023 के लिए उन्होंने 2022 करोर रुपए का परियाप्त दान दिया, यह लगातार पांचवा वर्स है, जब नादर 78 वर्स की आयो में, उन्होंने इस विशिष्ट रैंक का धावा किया है, तो यह लगातार पांचवी बार ठीक है, यह जो सिव नादर है, लगातार पांचवी बार इस सुची में संस्तापक हैं, और इन्होंने ए בחos 42 करोर रुपए यहाँ पर डोनेसन किया है, वहीं पर अजीम प्रेंची और फैमिली यह विपरो के संसतापक हैं, यह इन्होंने 1774 करोर रुपए यहाँ पर गातकरें, इतना इंहोंने क्या किया है, बहींना इस्ती पांच यह तीसरे नंबर पर है और गुमार मंगलम बिर्ला एंड फैमिली जो कि आधित्य बिर्ला कंपणी के मालिक है इन्होंने यह चौथी स्थान पर 287 करोड का डोनेशन इन्होंने किया है और गौतम अडानी एंड फैमिली का भी नाम आता है पांचवे नंबर पर जोनेशन किय है और यह पांचवे इस्थान पर है ठीक है तो यह कुछ रैंकिंग है जो टॉप 10 है इंड एडल्गी वहरून इंडिया फिलन्थ्रोफी लेस्ट 2023 में इसको आप याद रखिएगा सिव नादर एंड फैमिली को पहला इस्थान यहाँ पर प्राप्त हुआ है अगला कुश यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा तो देखिया राज्य में धार्मे के स्थानों और तेर्थफ परेटनों को बढ़ावा देने के लिए केरल परेटन की नई योजना कुछ नए माइक्रो साइट के लांच पर किंद्रित है यह सभी जोड़े गए परेटन इस्थ चरचे में रहने वाला मंदिर है आप जानते होगे तो यहां की सुवेधाएं हैं जिल्स के लिए यहां पर माइक्रो साइट के बारे में कुछ आसानी से सुविधाओं से वहां के रूर रेगलेसंस को जानते हुए लोग यहां का परेटन कर सकें तो माइक्रोसाइट को देखें पांच भासाओं में धार्मिक इस्थल के बारे में कुछ आकर्सक विबलर साधा करेगी और जिनमें अंग्रेजी, हिंदी, तो यहां पर आपको याद रखना है कि धार्मिक परेटन को बढ़ावा देने के लिए बहुभासी माइक्रोसाइट कौँ सारा जे लांच कर रहा है तो यह किरल लांच कर रहा है अगले कुशन के बात करें तो स्रिलंका के त्रिको माली में किस ने किया तो किस ने किया अगला निर्मला सीता रमन तो आपको याद रखना है तो निर्मला सीता रमन इससे पहले इस बहुँ जाती है शहर में मुख्य हिंदू मंदिर पी पहुची उदगाटन के उसर पर पुर्वी प्रांत के गवर्णर सेंथिल थोंडमन थे और भारत और भारत के उच्चा युक्त हैं कौन है गोपाल बागले यह भी वहाँ पे मुझूद थे और SBI के जो अध्यक्षय दिने स्खारा यह भी यहाँ पे मुझूद थे और निर्मला सीता रवन ने यहाँ पे त्रिको माली में जो कि सड़ंका में पड़ता है यहाँ भारती स्टेट बैंक की साखा का इन्होंने उद्गाटन किया अगला कुईशन देख लेते हैं कि लीला ओमचेरी का निधन हो गया है वह कौन थी तो लीला ओमचेरी का जो निधन हुआ वह अभी यह कौन थी यहाँ पर सास्त्री संगितकार थी तो यह सास्त्री संगितकार थी ठीक है यह गाईका थी लेखिका भी थी तो यह लीला नगीत नता हुआ नारपी सब्लूस क्यों अपकर के सास्त्राइर पुर०्ष्ण के का निधन हो गया है यह एक briand ii का संगिताग्या और लेकी का थी तो यह आपको याद रखना है लीला ओम चेरी अगले क्रिश्चन की तरफ बढ़े उससे पहले हाल ही में हुए निधन को देख लेते हैं तो फिल्लैंड के पुर्व राष्ट्रपती का निधन हुआ ठीक है मार्टी है तिसारी का और वहीं प एजी जाज इनका निधन हुआ यह मल्यालम फिल्म निर्माता थे और गीता महता का निधन हुआ यह प्रसिद्ध लेखी का थी तो यह कुछ हाली में हुए निधन थे अगले कुश्चन की तरफ यदि बढ़ जाए तो भारत में खाना पकाने की कथाओं को बदलने के लिए किसने राष्ट्रिय कुसल पाक कलाकारिकरम शुरू किया है तो यह शुरू किया है EESL ने ठेक है तो यह आप याद रखेंगे EESL Energy Efficiency Services Limited इसने शुरू किया है राश्ट्रिय कुसल पाक कला कारिक्रम तो क्या है ये EESL तो Energy Efficiency Services Limited ये भारत सरकार के विदुत मंत्राले के तहट करवजनिक उपक्रमों का एक संयुक्त उदम है जिससे सरकार द्वरा उर्जा दक्षता परियोजनाओं को सुविधा जनक बनाने और उर्जा सेवा कंपणी के रूप में काम करने के लिए स्ताफित किया गया था तो अभी इसने दो अभूतपुर्व पहलो National Efficient Cooking Program और Energy Efficient Fans Program का अनावरण किया जिसका अभूत देश से भारत में खाना पकाने के पताओं में अभूतुर्व परिवर्तन लाना है अगर हम बात करें यहां और आर के सेःग का राज कुमार सिंग ठीक है तो यह क्या है अभी आपके अर्जा मंत्री एक तरी कह सकते हैं यहां तो यहां पे आप याज रखेंगे EESL तो इसने क्या किया है अभी राष्ट्री एकुसल पाक कला कारिक्रम शुरू किया है इसको आप लोग याद रखेंगे अगले कुश्चन की तरफ बढ़ जाए तो हाल ही में किसने इंडिया मैनुफेक्ट्रिंग सो का उधगाटन किया है तो इसमें कन्फ्यूज मत होईएगा अभी हमने देखा था वर्ल्ड फूड 2023 का उधगाटन नरेंदर मोधी ने किया था लेकिन यहाँ पे इंडिया मैनुफेक्ट्रिंग सो का उधगाटन किस ने किया है तो यह किया है राजनाथ सिंग ने इंडिया मैनुफेक्ट्रिंग सो यादर कियेगा यह राजनाथ सिंग ने किया है तो दो नुवंबर 2023 को मारमी रक्षा मंतरी स्री राजनाथ सिंग ने बैंगलूरू करुनाटक में तीन दिवसी इंडिया मैनुफेक्ट्रिंग सो का उधगाटन किया यह सो का छठा संस्क्रण था ठीक है तो यह सेक्स्ट एडिसन था इस सो का और वहीं पर लगुत दोग भारती एवं आई एम एस फांडेशन द्वारा सायुक तुरूप से आजित और रक्षा उत्पाद विभाग रक्षा मंत्राले द्वारा समर्थित यह कारिक्रम मेक इन इ स्री राजना सिंग ने बैंगलूरू तरणाटक में किया यह सब बाते आपको ध्यान में रखना है अगले क्विश्चन की तरफ पढ़ जाएं तो भारत निर्वाचन आयोग और किस मंत्राले के बीच और इंडिया और साथि साथ सिक्षा मंत्राले के बीच हुआ है तो जि न्यूज है इस टाइम पर आपके लिए इंप्वार्टेट बन सकते हैं क्योंकि अभी चुनाव आने वाला है तो भारत निर्वाचन आयोग ECI और सिक्षा मंत्राले के भी चुनावी सब्षर्टा को लेकर एक समझवता क्यापन MOU पर हस्ताक्षर किये गए इसके तहत स्कूल और कालेज के चातर बहुत जल्द ही के चातर जल्द ही चुनावी प्रक्रिया में मददाताओं के रूप में अपनी भविस्ते की भुमिका और कर्तवियों के बारे में जानेंगे तो मुक्षी चुनावी राजीव कुमार ने कहा कि चातर 18 साल के हो गये हैं और मददाताओं बन गये हैं लेकिन मददाता या फिर मददान लोकाचार परिमाड के बारे में बहुत अधिक जागरूप नहीं है कैसे मददान करना है और किसे वोट देना है ऐसे समय में किन बातों का ध्यान रखना है इस पहल के तहट उन्हें इन तमाम बिंदों के लिए तयार किया जाएगा तो यहाँ पे ये सिक्षा मंत्राले के साथ इन्हों ने इस वज़त से इस MOU पर साइन किया है भारत निर्वाचन आयों और शिक्षा मंत्राले के बीच ये समझाता ग्यापन पर हस्ताक्षर किया गया है तो आप याद रखिएगा शिक्षा मंत्राले के साथ इन्होंने समझाता किया है इलेक्षन कमीशन आप इंडिया ने अगला question जो हमारा है और आज का last question कि वर्स 2024 में विश्वदूर संचार मानकी करण सभा की मेजबानी कौन सा देश करेगा So which country will host the World Telecommunication Standardization Assembly in the year 2024 तो ये करेगा भारत ठीक है तो 2024 में विश्वदूर संचार मानकी करण सभा की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है तो ये भारत करेगा भारत 2024 में प्रतिश्वदूर संचार मानकी करण सभा की मेजबानी करने के लिए तयार है जो 5G, 6G नेटवर्क की प्रगती की दिशा में एक महतवपूर कदम है तो केंद्री संचार एबम आईटी मंतरी अस्वनी वैश्वदूर ने वैस्विक प्रद्योगी की परिद्रिश्चे में देश के बढ़ते महतव पर जोर देते हुए इंडिया मुबाइल कंग्रिस 2023 में गोश्णा की है तो यह आप याद रखेंगे कौन सा देश इद बार विश्व दोजार चौबिस में विश्व दूर संचार मानकी कर असेंबली की में दबानी करेगा तो भारत करेगा ठीक है अब की बार भारत यह करने जा रहा है यहा उतल नारो चाहिए करूं बात करें का जो प्रफाय कंग्रीजन में डना तो यह की कहां पर गया है तो यहां पर यह कहां पर किया गया है यह आपको बताना है क्योंकि यह मुझे नहीं पता है मैं भूल गया हूं ठीक है तो कहां पर किया गया है सचिन तंदूलकर की प्रतिमा का अनावरण यह आपको कमेंट करके बताना है तो यह है आज के कुछ करेंट अफेर के क्विश्च ठीक है तो आई वोप कि आपको पसंद आया होगा ठीक है फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू टाटा एंड बाइड बाइड